शुमाहपुरान की कथा करती है कि बदाम को पानी में भिंगो कर रखोगे तो उसका चिलका निकल जाता है बोलो निकलता की निकलता निकलता है ना बदाम को पानी में भिंगो कर रखोगे तो उसका चिलका निकल जाता है और इस मन को जो माहापुरान मे भिंगो के रखोगे, तो अहंकार निकल जाता है, लिश्षित है, जब यह आहंकार को निकाल लेएंगे, तब मेरा राम, तब मेरा कृष्ण, तब मेरा शिव हमें प्राप्त होगा, पा सिरि жाकर, भरा हुआ है, भीतर रहम भरा हुआ है, भीतर अंकार भरा हुआ है, और राम कृष्ण शिव को प्राप्त करने का प्रयास करोगे, वो कभी नहीं मिल सकता, वो कभी नहीं मिलेगा, पद, पृतिष्था, कुरसी, सत्ता, वेभाव, यह सब एक दिन दूर हटते चले जाते हैं, आजमान दो आप उचे पतवे पैठे हो, बहुत बड़ी कुरसी का पद है, आपके पास बहुत बढ़ी सत्ता का पद है, दीरे दीरे हो सकता है, कि यह पद यह कुरसी यह सत्ता आपकी चले जा, शुमाह पुरान की कथा करती है सब कुछ बदलने दो वो बदलेगा सब कुछ बदलने दो वो बदलेगा पर शुमाह पुरान की कथा करती है एक आपका वैवार एक आपका चिंतन और आपका हर्दय ये कभी नहीं बदलना चाहिए तो जीवन में आप उन्नाती कर चलिए घर बदला बदल गया और हम आपसे भी एक निवेदन करना चाहेंगे बड़े भाव से कहना चाहेंगे घर कहीं पर भी मना लो मना नहीं है इंदोर में रे रहे हो, देवास में रे रहे हो, भोपाल में रे रहे हो, लखनों में रे रहे हो, कानपुर में रे रहे हो, औरंगाबाद में रे रहे हो, चाहे पुना में रे रहे हो, चाहे जमू में रे रहे हो, चाहे कश्मीर में रे रहे हो घर कहीं पर भी बना सकते हो और कहीं पर भी बना लोगे पर निवेदन है घर बदल लेना कपड़े बदल लेना फेशन बदल लेना पर अपना सनातन धर्म कभी मत बदलना अपने सनातन धर्म में हम जनमे हैं अपने सनातन धर्म में हम पैदा हुए हैं अपने सनातन धर्म में हमें पोशनता मिली है अपने सनातन धर्म में हम आगे बड़े हैं घर बदल लोगे चल जाएगा कपड़े बदलोगे चल जाएगा रकम बदलोगे चल जाएगा पर निवेदन है अपना सनातन धर्म अपना उस पावन धर्म को बदलने का कभी प्रयास मत करना कोई कितना भी लोब दे लालच दे कोई कितना भी कहे कि हमारे धर्म में आ जाओ इस दर्म में तो यह होता है, इस दर्म में तो यह होता है, इस दर्म में तो वो होता है, हम यह करेंगे, हम वो करेंगे, दुनिया के लोग कितने भी बढ़ता हैं, पर अपना धर्म, अपना भजन, अपना किर्तन, अपना मंत्र जाप, अपना समरण, बदलना है, यह दुनिया के लोग आपको खीचना प्रारम करें अच्छा एक बात बताओ प्रतेक पेड़ पर इतने सारे पत्ते लगते हैं प्रतेक ब्रक्ष पर धेर सारे पत्ते लगते हैं कभी ब्रक्ष को पत्ते के नाम से नहीं पैचाना जाता ब्रक्ष को पैचानते हैं इसमें इमली लगती है ये इमली का पेड़ है इसमें आम लगता है ये आम का पेड़ है इसमें खजूर लगती है ये खजूर का पेड़ है इसमें संत्रा लगता है संत्रे का पेड़ है इसके पत्ते से इसकी पेचान नहीं है इसके फल से इसकी पेचान है उसी तरह हमारे सना इसे लिए जगतगुरु शंकर चार जी ने लिजा जाकर विराजमन करा और चारों asi है उच्टो अगर शंकर राश्ट्ट नहीं तो राश्टन है पर यह जाईए बदिना जाओग सडल अज ऐधरtwarakadili मिल जाएंगे द्वारक जी सुम्नाइजी नागेश्वार मिल जाएंगे इधर जाओगे रामिश्वार मिल जाओएंगे इधर जाओगे तो आपको अन्ह गैन्य देवताहुं का इसमरिन हर पलकाशी अधिकादिक Lord अब जैसे बॉर्डर पर सेनिक खड़ा होता है, हदगोले बंदूक लेकर जगतगुरु शंकराचार जी ने भारत मा की बॉर्डर पर भी चार पीठ बनाकर चार जगापर मेरे महादेव को त्रिशुल लेकर खड़ा कर दीगा है जगतगुरु शंकराचार जी ने चार फीट का निर्मान करकर मेरे जगतगुरु शंकराचार जी ने महादेव को चार जगापर विराजमन किया कि ये मेरे मेरे महादेव के हाथ में डमरू है वह जब नाद करता है हमारी पूरी जिंदगी निकल जाती है हम दुनिया के दोश को मिटाना चाहते हमारी पुरी जिंदगी निकल गई हमने दुनिया के दोश को मिटाते मिटाते और दुनिया के दोश को देखते देखते जिस दिन हमारी स्वयम की जिंदगी अपने दोश को मिटाने के लिए अपना दोश देखने के लिए निकलने पड़ी यह जिन्दगी अपना दोस मिटाने में लग जाए तो समझ लेना कि फिर जनम नहीं होने वाला अब यह अंतिम जनम हैं और पत्र भगवान शिवक की कृपा निश्य को है अपनी जिन्दगी को सवार ना है हमाँ अपने जीवार उसने ये करा उसने वो करा इसने ये किया उसने वो किया ये पुरी जिन्दगी निकल गई हमारी पर हम अपने भीतर के काम को अहनकार को आसक्ति को वाशना को तरिशना को लोब को विशय को निकाल नहीं सके कई लोग करते हैं रुद्राक्ष से चमतकार होता है हम कहते हैं रुद्राच और चमतकार ये दोनों अलग दोनों अलग मेरे महादेव ने मेरे देव अधिदे महादेव ने बेदव्याज जी ने श्यू महापुराण में कहीं ऐसा शब्द नहीं लिखा कि चमतकार का संबोधन मेरे बेदव्याज जी महाराज जी ने कहीं लिखा मेरे वेदव्याज जी ने पूरी इश्यू महापुराण में चमतकार शब्द को कहीं नहीं लिखा मेरे महादेव कहते हैं पारवती ये रुद्राक्ष का पोधा ये रुद्राक्ष का ब्रक्ष मेरे नेतर अश्रू से प्रगट हुआ ये रुद्राक्ष का पोधा ये रुद्राक्ष का ब्रक्ष मेरे नेतर अश्रू से प्रगट हुआ है पारवती ये रुद्राक्ष एक मुखी से लेकर चौधा मुखी तक रुद्राक्ष शू महापुराण की विद्धेश्वर सहीता में लिखा है और एक मुखी से लेकर 21 मुखी तक रुद्राक्ष इसकंद पुराण में लिखा है एक मुखी से लेकर 14 मुखी तक रुद्राक्ष का वर्णन गर्ग सहीता में भी आता है और एक मुखी से लेकर चौधा मुखी तक अठारा मुखी तक रुद्राक्चा कावर्णन लिंग पुराण के अंतरगत भी आता है यह स्वया मैंने प्रगट करा शिवजी काते हैं मेरे नज़्दीक आने वाले को चमतकार से मतलब नहीं होना चाहिए जो तुमसे कहे कि हमारे यहां चमतकार होता है तो कहता रहा है पर कुवरिश्वर धाम पर केवल कंकर और शंकर है और आपका विश्वास है यहां चमतकार नहीं यहां बेल और भवुती नहीं यहां बेल और भवुती नहीं है यहां मेरे शिव का विश्वास है भरोसा दड़ता और यह भरोसा नहीं तो और क्या है लोग करें थे रुद्राक्ष के लिए लोग आए हैं नहीं मिलेगा चले जाएंगे अब जड़ा विचार करिए एक दो तीन चार पांच और पीछे का पूरे पंडाल और अंदर के पूरे पंडाल यह रुद्राक्ष के लिए नहीं कंकरशन करके लिए और इनका विश्वास अगर पक्का है अगर इनका भरोसा पक्का है तो यह विश्वास वान कर चलना कि घर पहुचोगे और बाबा देवा दिदे महादेव कहीं से भी रुद्राक्ष तुम को यहाँ दे वहाँ दे कहीं पर भी पर मिलेगा जरूर यह निश्चित है विश्वास के बल पर मिलेगा भरोसा पक्का आपका विश्वास में मूलता है विश्वास अगर पक्का है तो गधे में से मेरा गोबर्धनात मेरा श्रीजी बाबा प्रगठ हो सकता है विश्वास में मूलता है तो मंदिर का गेट बदल सकता है विश्वास में मूलता है तो आवत छोड़कर रायुद्या छोड़कर मेरे परच्छा के नगर में आकर विराजमान हो सकते हैं विश्वास पक्का है तो मीरा भाई को दिया गया जहर भी अमरत हो सकता है विश्वास पक्का है तो कर्मा भाई की खिचड़ी भी अमरत हो सकती है यह विश्वास की मूलता है यह विश्वास की मूलता है यह विश्वास की जाओ अपना घर और अपने घर के पास में जो शिवालय हो अपने घर के पास में जो शंकर का मंदिर हो शिवालय हो अपने घर के पास में जो देवादिदेव महादेव का इस्थान हो वहां जाकर बस विश्वास रखकर एक लोटा जल समर्कित तरना प्रारम करो धीरे धीरे तुम जल जिस हाथ से चड़ाओगे वो हाथ मेरा महादेव पकड़ कर रखेगा, छूटने नहीं देगा, वो छूटने नहीं देगा, बदाम को पानी में गला देने से छिलका निकल जाता है, और इस आत्मा को, चित्व को, वरती को, शरीर को, मन को, शिव महापुराण में गला देने से, हमारे भीतर का का महंकार तृष्णा निकल जाता है, हमारी विशाई वासना, हमारी आसकी, हमारी तृष्णा बाहर निकल चित्वरती में शिव समाया ओँ शंक्रो चित्वरती में महादेव हो चित्वरती में शंभू हो अटकाएंगे लोग कहेंगे कहने वाले कहते रहेंगे महाराजी तुम्हारा भजन का बल कम नहीं होना चाहिए लोगों को बहुत विचलित किया जाता है जब जब वो सत्संग संकीतन भजन में जाने का प्रियास करते है मनसोर में कथा होने वाली थी तब भी भी कहीं न कहीं लोगों ने गलत बातों का स्मर्ण किया फिर कहीं कथा होने वाली थी हमने दिखा एश्यू महापुराण जब-जब होती है उसके पहले कुछ ना कुछ ऐसा करम होता है जिसके कारण वर्ष भक्त कथा से वंचित हो जाएं भक्त कथा से दूर हो जाएं भक्त कथा को छोड़ दें ये प्रयास किया जाता है पर मेरा महादेव आपका हाथ इसा ही लेता है ये श्वतत्तवा ये भगमान ओगरदानी की कृपा ये उसकी दया है मैंने तेरे ही भरो से बाबा देरे ही भरो से हवा बिच उड़ती जावांगी बाबा डोर हतों चटी ना मैं बड़ी जावांगी भोले मैं तेरी पतन शंभू मैं तेरी पतन हवा बिच उड़ती जावांगी बाबा डोर हतों चटी ना मैं कटी जावांगी महराजा हातों में अगर डोर मेरे महादेव के है फिर नहीं दूख बस उसके भरोसे और जब हम उसके भरोसे पर होते हैं तो वो भी हम पर पून भरोसा करता है हम उसके भरोसे जब होते हैं वह हम पर पून भरोसा करता है शिवतत्व कराएं देवादीद्यों महादेव की शुमहापुराण की कथा कर रही है आपका जब विश्वास परवल हो आपका जब भरोसा परवल हो आपकी जब दड़ता परवल हो तो आपको भक्ती का बल मिलता ही है जो फूल की माला होती है ना फूल की माला उस माला के बीच में से दो तीन फूल निकाल दो ना दो तीन भी जाने दो एक फूल ही निकाल दो माला का यह तुमारे घले में जो माला पेने हो उसका एक कड़ी निकाल दी जाए तो वो माला वो हार अच्छा नहीं लगता माला में सब पूल होंगे तो उसी तरह, जैसे माला में से एक फूल निकल दिया जाए तो माला शोबा नहीं देती और हमरे जीवन से अगर हमारा महांकाल निकल जाए तो यह जीवन भी शोबा नहीं शिव का नाम भगवान संकर का सब्द दक्ष प्रजापती ने यग्ड करा, दक्ष प्रजापती ने यग्ड रचा, दक्ष प्रजापती यग्ड कर रहा है, और दक्ष प्रजापती जब यग्ड कर रहे हैं, सब को बुलाया पर शिव को नहीं बुलाया, यग्ड की शुभा रही, सब को बुलाया पर मेरे महांदेव को नि-इमांतर नहीं डिया गय इंज है कि माहरत पर भलेना बुलाया हो मेरे महादेव को भलेना बुलाया हो फिर है महादेव सा महादेव है कितना विजित्र काम दक्षे-प्रजापती जी दिया था कि भगवान संकर आए तो इन्होंने कह दिया दक्ष्य प्रजापति की सवा में शिव बेठे हैं और सबने प्रणाम करा पर महादेव उटकर देखनें पाई क्यों कि कुछ हो जाता है कहीं कहीं व्यक्ति अपनी मस्ती में बेठा रहता है नहीं देखता है कहीं व्यक्ति एक अपनी मस्ती में इस नहीं देख constitution कि मेने अब क gew स्कथ्य प्रणाम करा कई और कि मेरे अब कि और मेरे जमाई हो और तुम मेरे जमाई हो कर तुम में आया और तुमने मुझे प्रिणाम नहीं किरा मैं आया रुटे खड़े नहीं हुए में तुम हिए भर्रीफ देता हो कि में रीफॉट्टें। संकर भगवन बड़े परसंद्र हो गये कि मिर्ससूर्त ने मुझे प्लाट दिया, मेरे ससूर ने मुझे मकान दिया, तो एसी जगा दिया, जहां कोई कबजा नहीं करेगा, संसान में मेरा निबास हो जाएगा, उसमें कोई टेंशन नहीं है, अब स्वयम के ससूर इतनी बड़ी बात करें कि तू संसान में रहेगा, अब ये बात अगर कोई तुम से कहते है, जाओ तुम तुम मसान में जाओ, अब ये ही बात तो उनके ससूर ने की थी कि संसान में जाओ, बुरा लगा क्या, देवादीदे महादेव को, जम के वो लो जरा लगा, नए, और तुम से अगर कोई कुछ कह दे, जरासा कुछ के देवाद, जरासा, तुम भोजन की प्लेट लेकर गए, और उसने तुमको नुक्ती दे दी, आज का क्या बनाता, नुक्ती, खिचडी, फूडी, मिचर, मिर्ची, काचार, यही था ना, तो मालूम पड़े, अब किसी ने तुम्हे प्लेट आगे करी, और उनने तुमको पूडी दे दी, खिचडी दे दी, सब दे दिया, अब तुम कह रही हो कि नहीं, मुझे तो दो पूडी दे, टेविल पर खड़ा हुआ वेक्ती कहेगा, अच्छे सिखाओ, फिर लेकर आओ, फिर लेकर जाओ, जूटा ना छूटे, वो डस्बीन भरना ना पड़े, इसलिए जितनी बार लोगे, उतनी बार मिल जाएगा, पर किसी ने कहा नहीं, मैं तुमको दो दे दियाओ, अभी तुम इतना खालो, अजाना, उत्ती देर में हमको कुरोध जाग गया, उत्ती देर में हमको हमारा आहम जाग गया, हाओ, खिलाने वाला खिला रहा है, बनाने वाला बना रहा है, और ये अच्छे से परोज भी नहीं साकते, अब तुम्हारे भीटर यह भाव जाग गया परन्तुई अन भाग हमारे हाथ में हैं भोजन भाग हमारे हाथ कम वह जल box in कि और या बहुजन भाग हमारे याथ में है और अन भोजन गरन कर रहे हो उस समय पर हमें प्रोद का त्याग करकर चलना चाहिए जिससे हम भोजन ले रहे हैं हमको यह मानना चाहिए कि यह स्वयम महादेव की अनपूर्णा हमको प्रदान कर रही है और यह मरत के तुल्ले दे रही है एक चीच बहुत अच्छी लगी हरियाना से आई हुई बेहन पंजाब से आई हुई बेहने आप लोगों की एक बात बहुत अच्छी लगी कि आप जितनी भी हरियाना दिल्ली और साइट के जितने बेल्ट से लोग आए हुए हैं जम्मू आधिकारी करके इनके बात बहुत अच्छी लगी कि अपने बेग में रखके इतनी बड़ी पिलेट साथ लेकर आए हैं खुद की प्लेट लेना खुद पाना खुद आनंद से धो लेना और खुद ले जाके रख देना कोई चिंता नहीं कोई टेंक्श नहीं सारे जितने जगा से आप लोगा है यहां पूरा भारत की भूमी का एसा कोई प्रदेश नहीं है जिस प्रदेश का व्यक्ति यहां नहीं है सब प्रदेश का व्यक्ति हैं एसा कोई प्रदेश नहीं जिस प्रदेश का व्यक्ति यहां नहीं है सब प्रदेश का और एक वेक्ति सेवा नहीं कर रहा है इसा नहीं सबने सेवा करिए सुचार रूप से करें सबने सेवा करें कि महाराज नहीं कि यह बद्धी का बल हमें बढ़ाना है क्रोथ अहम आसक्ति प्रिश्णा वासना इसे परे होते जाना है जिसके नेत्रों में लोब होता है उसको सब लोबी नजर आते हैं जिसके नेत्रों में काम होता है उसको कामी नजर आते हैं जिसके नेत्रों में कुछ कपट होता है उसको हर व्यक्ति कप्ति नजर आता है जिसके नेत्रों में बैमानी भरी होती है उसको सामने वाला व्यक्ति धोंग भरा होता है उसको हर व्यक्ति धोंगी और प्रपंची न जा रहा है उसके भीतर साहुकर पन होगा तो साहुकर दिखेगा विद्वत्ता होगी तो विद्वत्ता दिखेगा उसके नेत्रों के अनुसार सामने वाले व्यक्ति की द्रश्टी होती है कि यह दिख पेसा र रिषी के पुत्र थे मंदार मंदार आकडा पुष्पर शमी औरव रिषी की बेटी जब बड़ी होती चली गई तो औरव रिषी की बेटी शमी ने जीवन में कुछ किया ना किया पर एक काम औरव रिषी की बेटी शमी करती रही कि भरण कोश्ण में अग्रणे रही कोई भूका मिल गया औरव रिषी की बेटी ने अपना भोजन तक दे दिया यह बेटी का जीवन होना चाहिए कई कई बहूं की आदत रहती है पोया बनाती है पहले अपने लिए अलग से निकाल के धर देती है कई कई हलवाईयों की आदत रहती है भोजन बनाने वालों की आदत रहती है बंडारा बनाने वालों की आदत रहती है कि पेले अपने लिए तरी तरी की सबजी और जोरदार चावल जोरदार बुंदिया जोरदार सेयो साब पेले अपना निकाल के रख लेते हैं उसके बाद दूसरे को देते हैं पर महराज औरवरिशी की बेटी शमी उसमें की थी अगर उसकी ठाली में कुछ भी नहीं बचा चलेगा पर सामने वाला भूका नहीं रेना चाहिए उसको जरूर ठिला यह बड़े विचितर शब्दे हैं जराशी मुहापुराण के इसको समझ लेना कि शमी का पेड़ जिस समी की पत्ती में काटे होते हैं जिस बेलपत्र में काटे होते हैं और जिस आखड़े को मंदार के फूल में वो दूद होता है कि आख में चले जाए है धतूरा जिसमें जहर भड़ा पड़ा हुआ है यह को क्यों समर्पित है यह संकर को क्यों चाहिए यह संकर के पस क्यों जा रहे है क्यों कि उसका एक कारण है सत्य बोलने वाला हमेशा बुरा होता हमेशा बुरा होता और वो सत्य बोलने आप इतने सारे बेठे हो, आप इतने सारे बेठे हो, आपका बेटा रोज रोज अगर सुन्दर कांड में जाएगा, रोज रोज सिव महापुरान की कथा में जाएगा, रोज रोज भगवान की कथा में जाएगा, आपका बेटा रोज रोज भगवान के भजन में लगेगा, या आस्था चेनल को खोल कर शिवू महापुराण की कथा सुनेगा या Facebook यूटूपर शिवू महापुराण की कथा सुनेगा तो तुम तुमारे परिवार वाले सब एक बात कहेंगे कहां चक्कर में पढ़ा ए 3-4 दिन तक चले जाता है मा जी में क्या मिल रहा है? क्यों काता में पहुच रहा है? अब भजन में जाने वाले को दुन्या के लोग ताना देर कर रोकने का प्रयास करते हैं पर आज तक हमें ऐसा व्यक्ति नहीं मिला कि तुम्हारा बेटा कहीं शॉपिंग माल में जा रहा हो किटी पार्टी में जा रहा हो दोस्तों के साथ enjoy करने जा रहा हो और किसी मावा आपने कह दिया हो क्यों जा रहा है मौल में क्यों जा रहा है पार्टी में क्यों जा रहा है वहाँ अगर रोकते हैं तो धर्म की जगा पर रोका जाता है रोकते हैं तो सतकर्म की जगा पर रोका खाता है जिसने कभी जीवन में गीता को पढ़ा नहीं जिसने जीवन में कभी रमायन को पढ़ा नहीं जिसने जीवन में कभी श्रीमत भागवत को पढ़ा नहीं जिसने जीवन में कभी श्महा पुरान को जाना नहीं जो संकर को केवल दुनिया के लोगों ने कह दिया शिवल में लिखा है कि संकर भगवान को समर्पित पदार्थ को नहीं खाया जा सकता कि गुड़ खाते हैं और गुल-गुले से परेच करते हैं कि गुड़ खा रहे हैं हम प्याज नहीं खाते हम प्याज को छोड़े हुए बीच साल हो गए हम लेसुन नहीं खाते हैं लेसुन छोड़े हमें पचास साल हो गए पर दूसरे का पड़ा हुआ मोबाइल पैसा घड़ी या दूसरे का धन मिल जाए तो पांच मिनिट में निप्टा जाते हैं गुड़ खाएं और गुल्गुले से परेच कर रहे हो प्याज नहीं खाते हैं और पांच साजार रुपे किसी को दे दी और उसका दोड़ा सा ब्याज लेकर खा गए प्याज नहीं खाते हैं दूसरे का धन मिलकर खा गए दूसरे का वेवह मिलकर खा गए यह स्रिष्टता निश्रेष्टता हमारी शुपुरान करती है कि अपने बच्चों को भगवत भजन तक भेजने का परयास करना है जिस माता पिता के बच्चे एक लोटा जल चड़ाने के लिए संकर के मंदिर का दरवाजा पकड़े हैं उस घर के बच्चे कभी अपने माबाप को ब्रधाश्रम का दरवाजा नहीं दिखाएंगे जो संस्कारों से पुशित हो गया जो संस्कारों के प्रवल बल पर आगया वो कभी जिंदगी में अपने माता पिता को ब्रधाश्रम का दरवाजा नहीं दिखाएगा और तुम अंदाज लागा कर देख लेना यहाँ पर बेठे हुए यह जो 14, 14, 15, 16, 16 जजमान बेठे हैं यह कोई कम नहीं है किसी का हीरे का काम है तो किसी का सोने का काम है तो किसी की चांदी के पायल बनाने की तो किसी के चांदी के बरतन बनाने की फेक्टरियां तक डली हुई है इसे जजमान हमारे बीच में बेठ करेंका इनसे बात करिए का इनका वेवार में आपको गौाने किसी के साथ दुकाने किसी की इतनी प्रॉपर्टी है कोई फेक्टरियों का मालिक कोई कुछ है फिर भी संक्र के चरणों में केवल दरी दाल कर और एक कम्मा लोड कर पड़ा है और श्री शिवाय नमस्तुभ्यम भज़रा है और हमें जरासा बल मिल गया हमें जरासी सता मिल गई हमें जरासा वेभा मिल गया हमें जरासा लोगों ने चाहना परारम कर दिया हमें जरासा लोगों ने कहना परा पाउं की चपल तक उठाने के लिए है महाराज जो अपनी पिलेट खुद मांज कर भोजन कर रहे हैं इनसे सीखना चाहिए सीखना चाहिए जितने जजमान आए रोज प्रती दिन समीर जी से, आशीज जी से, आकाज जी से रोज करते हैं, कुछ भी करो, आकाज भीया कुछ भी करो, आशीज भीया, एक कथा गुरु जी की हमको दिलाओ, एक कथा हमको दिलाओ समीर भीया, आकाज भीया, रोज करते हैं लेको फेलारा कितना बड़ा है, कथा तो करवा लोगे अब पिचार करिये जरे, क्या मिल रहा है, सियोरवला महराज तो तुमको अभी रुद्राक्ष भी नहीं दे रहा है, उसके बाद भी तुम तस से मस नहीं हो रहा है, तो ये तुमारा विश्वास ही तो प्रवल है, ये तुमारी दरता ही तो प्रवल ही, तुमारा भरुसा ही तो प्रबल है क्या मिल रहा है क्या मिल रहा है कि कई लोग दिखा रहे हैं कि यहां लोग भूके रहे हैं पानी तक नहीं मिल रहा है अगर यह भूके रहते और पानी नहीं मिलता तो सबसे पहले पोटला बनकर चले जाते फिर काहे को रहते भाई काहे को रहते हैं कि विचार क व्यक्ति अपने घर में बेटकर गहन चिंतन करना विचार करना इस्समर्ण करना क्यों पड़ा है यह स्योर वाले महाराज के भरोसे पर या उनके कहने पर नहीं पड़ा है यह कुवेर बंडारी के कहने पर महाकाल राजा के कहने पर शंकर कंकर की भूमी पर पड़ा कि एक दिन में 20 लाक भक्त और ना निमंतन ना पत्रीका ना कहीं कुछ ना कहीं कुछ ना चावल ना धावल कुछ नहीं और एक साथ विश्लाक भक्त एक साथ पहुच जाए तो यह शिव किर्पा के सिवा कुछ सकता, कुछ नहीं हो सकता इसके सब्सकिन कोई साधन नहीं है, और सबसे बड़ी प्रस्णता होना चाहिए सबसे बड़ी प्रस्णता होना चाहिए कि एक शूमहा पुरान की कथा जद लगा पर 20iliśmy ऑने ऑन खोड़ा कर सकती है, यह भारत की भूमी में सनातन धर्म से भरी पड़ी हुई है केवल संत साधु सन्यासी तपस्वी साधा कुपासक अपनी भक्ती को अपनी दड़ता को अपने विश्वास को प्रबल रखकर भगवन का भजन करें हम कई बार कथाओं में कहते हैं कुछ सुधर जाएं तो राष्ट सुधर ज को अपनी अभी मत्ता को दूरपटको और जब अभी मत्ता को हमने दूरपटक दिया अब आप सुत्रे ओं कि दुनिया आपको अच्छे समझे ना समझे आप अपने आप में अच्छा समझ आपके दृष्टी श्रिष्ट रखिये काला चसमा लगाओ तो काला देखे निला लगाओ पीला लगाओ गए पिला देखे गां जैसा लगाए बैसा दिखे आप कैसे हो समें भला वीक्ति डिक्ता अठेकर अपने एक उंगली इसे पर उठाते हैं तो यह त्छ पुट महादेव को समझना किसी देवता को इतने अपशब्द नहीं कहे गाए किसी देवता को इतनी गाली नहीं दी गई जित्ती मेरे महादेव को मिली हर पल पल में मिली हर छंचन में मिली हर छंचन में मिली शिवलिंग की लोग पूजन करते हैं तो लोग उसको गरंडन कर देते है कि आप शिविलिंग की पूजन कर रहे हो एक लिंग की पूजन कर रहे हो एक शिविलिंग की पूजन कर रहे हो लोग उसको गलत बताना चाल जितना महादेव को सब्द कहा गया किसी देवता को नहीं कहा गया जितना महादेव को कहा उतना किसी को नहीं कहा गया जो बोले वो महादेव को बोले क्योंकि बेकुंट अधीपती बेकुंट में रहते हैं ब्रह्मा ब्रह्म लोक में रहते हैं और मेरा महादेव मर्तियू लोक में रहता है जो मर्तियू लोक में रहा है सुनना उसी को पढ़ता है कोई दूसरा नहीं सुन सकता सुनना पड़ेंगा जन में हो सुनने के लिए भजन करो और रव रिशी की धर्मक और रव रिशी की बेटी शमी काटे लगे हैं काटों सब्सक्राबोर है काटों में रह रही है और शमी भक्ती का बल प्रभल करके बैठी अब काटों में रहना एक होती है गुलाब जामुन एक होता है गुलाब का फूल गुलाब के फूल में काटे होते की नहीं होते अरे बोलो तरी जीजियों होते ना गुलाब का फूल और गुलाब जामुन किसी से जाके पूछना इन दोनों की राशी कौन सी है एक ही राशी निकलेगी गुलाब के फूल की भी राशी एक है और गुलाब जामुन की राशी भ जा रही, कित्ती जोरदार किस्मत लेकर आई है, और वो गुलाब का फूल काटों में पेदा होता है, काटों में बड़ा होता है, काटों में जनम लेता है, काटों में मुर्जा जाता है, वो गुलाब का फूल काटों से तूट जाता है, दोनों में, दोनों की राशी एक है, दोनों में कितना अंतर है, एक घी में सरावोर है, निकलने के बाद चासनी में सरावोर है, और दूसरा काटों में सरावोर है, बस अंतर एक है, गुलाब जामुन घी में रहती है, निकल कर चासनी में जाती है, और चासनी में से निकल कर इसा ही होता है दुनिया के लोग इस पर गाली देंगे अब शब्द कहेंगे कांटे देंगे और वो कांटों में पनपता जाएगा पनकता जाएगा और गुलाब का फूल तूटने के बाद फिर मेरे महादेव के चलणों में अपने हाप चला जाएगा होता है कहे कहे कितना भी चित्र जीवनम जी रहे हैं कितना भी चित्र आज मैं अपने शरीर से कोई काम करना नहीं चाहते हैं वो तो आप लोग शुमाह कुराण की कथा में यहां आये हो तो इतना चल भी रहे हो कि यहां से जाओगे तो इतनी दूर जाके भोजन करोगे ने पानी पियोगे फिर जाओगे ने बॉटल लेकर फिर पानी भर के लाओगे यह तो तुम इतना चल रहे हो नहीं तो तुमारे रखा है आप इसमें अपनी पूरी जवानी पूरी जवानी तुम ने नोकरी में निकाल दी जब गवर्मेंट ने पूरा निचोड लिया ऐसे हो गए कि मुझ का गाल भी अंदर दस गया किसी किसी का सोफा सेट ही निकल गया तब जाकर फिर 60-60 साल में रिटायर हुए फिर नोकरी करते करते चाहे प्राइवेट हो चाहे सरकारी हो करते करते अपनी पूरी जिंदगी लगा दी बढ़ा पाया बच्चों को बढ़ा करा एक दिन बहू भी आ गई बच्चे भी बड़ तुम्हारी उलाद तुमको चुप करना सिखा देती क्यों कि तुमकि अहम तुमको अब चूर हो रहा है और जिब आहम चूर होता है तब दुख होता है इसलिए अभी से अगर तुम शंकर की भक्ती में डूपते चलोगे यह मानते चलोगे कि सुक और दुख तो मेरे महाद पढ़े हूए यहां से तुम सुरूबात करो तुमारे जीवन क क्या मेरा अंकार चले गया पर पढ़ाओ जमीन पर पढ़ाओ दरी पर सो रहा हूं धौक अधम चलकर भोजन करने जारहां दो धंधम चलकर वापिसा रहा है समान पढ़ा है कोई चिनता नहीं है ब्यत चिनता एक सन्यासी में और एक घरस्ती में एक अंतर सबसे बड़ा होता है एक संत ट्रेन में सफर कर रहे थे खुब सोने की रकम अकम पिने थे संत खुब जोड़ार अगले स्टेशन पर वो एक सेट जी चड़ गए बहुत सारा समान बहुत सारा दो बेग इदर ट्रेन के नीचे डा बेठ गया हुआ अब उन्होंने मन में मैं जोचा सेट जी ना बता महाराज को तो देखो कि उना भी हमाराज माराज ओं को एसी के डब में जाने कि न baik अ जाOP आप कहा जा रहे हो बस हम भी प्रयाग राजी जा रहे है ठीक ठीक है बेट हो गए अब सेट जी बेट गए अब सेट जी को तो बस वह महाराजी इता एसी का डबा फस्ट किलास इता ठाट चिंता टेंशन अब सेट जीने का महाराजी यह तो सारी यह सब कुछ तो व्यर्थ है आपके लिए क्योंकि आप तो संत हो अगर आप इतना जोड़तर चलोगे तो फिर संत में और सेट में क्यां अंतर होगा तो यह तो व्यर्थ है यह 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 तो व्यर्थता आए ना अगर कहा इस्मरण किया देखा यह तो व्यार्थता है सेट जी ने का नहीं व्यार्थता नहीं है तुम्में और हमें बहुत अंतर है आप करें आपने और हमें कोई अंतर रही है बहुत अंतर है बहुत अंतर है बहुत अंतर है प्ष्यान करें संथ कुछ भी सामद है कि मन के सुकुन के बच्चे खुड़ा सजा करें कि एक मिनिट में छोड़ सकता है और महाराज धन अवेभव की सक्ता में हम नहीं छोड़ पाते हैं इसा हो नहीं सकता काम पर कर के बता सकते हैं अगला इस्टेशन आया संत भी उतरे सेट जी उतरे दोनों नीचे उतर गया और जब धोनों नीचे उतरे उतरते US जैसे का हाथ संत ने पकड़ा छोड़ नहीं रहा बहुत प्रियास कर गया पर नहीं छूट था, बहुत है आसका, नहीं छूट था, और जब नहीं छूटा, प्रेन निकलने लगी, प्रेन जाने लगी, सेट जी कने लगे, मेरा समान भड़ा पड़ा हुआ है, इतने में संत ने कहा, समान तो हमारा भी रखा हुआ है, बस तुम में और हम में यही अंतर रहे हमें एक छण में छोड़ना जानते हैं और तुम जिंदगी भर जोड़ना जानते हैं संत साधू सन्यासी तपस्वी साधक उपासक यह मान कर चलता है कि सर्वस्वता कुछ सब नश्टरिया भगवान शिव की कथा कर रहे है ओगर दानी का चरीतर कर रहा है शिव महापुरान कर रही है आपका विश्वास जब जागरित होगा आपका भरोसा जब प्रवल होगा आपकी दड़ता जब प्रवल होगी और आपके भरोसे के साथ में आपका विश्वास जब दड़ी होगा तब आपको कहीं जाने की जरुत नहीं पड़ेगी महादेव स्वयम आपको ढूंडता हूँ आपके पास आजाए यह आपका विश्वास प्रवल होना चाहिए जड़ी होना चाहिए भरोसा प्रवल होना चाहिए जड़ी होना चाहिए विश्वास प्रवल होना चाहिए करेदे करें दूख कारूं दया करीन दर्शन राखूं शिवतत्व कहरा है मानुदेश्ट। बगवान शंकर का गुरगान कहरा है। शिवतत्व कहरा है। शमी काटों में रमी होई है लदी होई है और भाव शुद्ध है उसका। भाव गरबन नहीं होगा। मंदार धोमे रिशी का पुत्र या आकड़ा मंदार धोमे रिशी का पुत्र। कई लोग पूछते हैं गुरुजी आपने बात कही कि तुमुरुका जी का नाम लेकर सफेद आकड़े की जड़ होती है। शिव जी का उसका इसमर्ण करकर एकिस बार कमर में बांधा जाता है उसको। नारी का जो रजो दर्म होता है उसके कौनसे दिन सात्रे दिवस्प। क्या इतना उस मंदार का उस इतना बढ़ना नोत शिव कथा कर रही है। शमी नाटों में रहकर भगवद बजन कर रही है और मंदार जो स्वयम धौम में रिशी के पुत्र है वो साधर्ण नहीं है धौम रिशी का पुत्र मंदार। वो आकड़ा साधर्ण नहीं है। वो आंकड़े की जड़, वो आंकड़े का पुष्प साधर्ण नहीं, मंदार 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 का प पहुँचते हैं, एक भर भुषंदी रिषी, अब भुषंदी रिषी, जो किसी देवता को नहीं मानते, कहीन नहीं जाते, केबल एक जगह पर याराधना में लगे रहते हैं голов श्री गने जी महराज की अराधना कर वें , केवल गने जी की अराधना कर वकि कहीं नहीं जाते वो भुशंडी रिशी , जो गने जी की अराधना मे लगे रहते लगे रहते समय बीत अ automotiveा था समय good द्वादना करते हैं इस थ्यान देना मारा वा सत्यight मेंे त्रेता यूग में द्वापर यूग में और स्फिते लोग बहुत बड़े बड़े अंतर हैं उसको समझेगा सत्यूग में हझारो वर्ष तक करना पड़ता था सादनाया परती थी तब भगवान प्रसन्न होकर वर देता था तब मेरा प्रमात्मा आता था तब मेरा भगवान आता था के द्वापर सा पर पर भूब तप साधान करो तब भगवान प्रसंद होते थे धुरेज supply में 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 घोब साधना करो तीरत करो तब भगवान प्रसंद होते थे ज्यूत ₹30 ऑपर आप और हमको एक सबसे बड़ी खुशी मनाना चाहिए कि अपन कली यूग में ले रहे हैं इस कली यूग में केवल भगवान का नाम ले लेना और एक लोटा जल चड़ा देने पर ही भगवान परसंद नहीं अब ना तो सियोरवाला महराज से इतना तपसाद ना हो ना तुम से हो तुम तोबी कर लो हमसे तो ने हो कोई कहे कि माराज जी तुम 4-6 8 गंटे तक और बन करके बți जाओ और तपसाद ना करो तम तो 25 जा आख खोल के देख ले और दो नी खोले तो एक तो खोल के देख ख ले की का कर रहे हो अब अब साधना हो रही है अब एक व्यक्ति को एक साधना कख्षा में बिठा दिया और बहुत सारे साधना वाले खड़े हुए ते बहुत सारे अच्छे उन्होंने इसके माथे पर एक बिंदू ऐसा हिलने वाले लटकाया और सीधा अब आग बंद करो दीरे दीरे देखो तुम कहां हो ध्यान लगाओ तुम कहां हो अब तुम बहुत दूर बहुत चुके हो अब आग खोलो बताओ क्या देखा कुछ ने पटना देखा अब विचार हम क्या देख रहे हैं हमारी साधना क्या है पीछे के अवाज बढ़े हैं हमारी तप साधना क्या है हमारी भक्ती क्या है ज्युममहपुराण के कथा करेए ना आज के व्यक्तित घत हो सकता है ना साधना हो सकती है ना कुछ हो सकता है केवल एक कारे हो सकता बोहतना है है एन लोटा जलव दिवा दीदम यो मॉह धित कर सता जब सब्सक्रादमील द में जब उसका चित्त लगा जा हुए हुए जब उसका दिल महद्ग उसे जुड़ जा हुए हुए जब यह मन लगत आइ आपका एक लोचा जेट नहीं है अ नहीं ह release प्रसन्न होकर जीवन जीओ और जितनी मस्ती में जीवन जीज सकते हो जितनी खुशियों में जीवन जीज सकते हो उतना जीओ मस्त होकर जीवन जीओ क्योंकि सीरियस तो आदमी हॉस्पिटिल में भी पढ़ा रेता है में कोई मस्त नहीं पढ़ा रहे था कुछ उक नहीं पढ़ा रहे हैं मस्त खोकर जीवन जी आ कि सिसी आहे अरति अ मेलीना भगवान की भक्ती मेलीना कोय मतलब नी किससी अपत्रमा मेल अपनी अपना अपनी सदन है श्री गनेजी महाराज की करी गनेजी प्रसन्न हो गए और उनके प्रसन्न करने के लिए भुषंडी बाबा के उपर गनेजी यूही नहीं प्रसन्न हो गवान देवदीदे महादेव ने स्वेयम ने बुशंडी बाबा řिषी के लिए देव दिद भाधेव ने गनेजी से कहा कि इ teilweise साले से कर रहें हो अराधना कर रहें कोई तो वर्दोल को जानों पोटप शांजना के लिए उनको प्रसंददि बाबा के पास में इस फ्री जिन होकर श्रीय महाराओ और पुर्गनेजी महाराज ने भुषंडी रिशी को देखकर तुरंत कहा अपको क्या वर्बू मैं क्या दू एक बात याद रखिएगा सत्ययोग में भगवान प्रसंद होकर प्रगट प्रगट होकर करते थे तुम्हें क्या दिया जाए त्रेटा में भगवान प्रसन्द होकर प्रगट होकर करते थे तुम्हें क्या दिया जाए केवल कलियू कैसा है जिसमें हम जो कामना करकर बेठते हैं इस्मरण करकर बेठते हैं मेरा महादेव वो कामना बिना बोले ही शिवाए नमस्तु भ्यम्भजो अवरिश्वर धाम पर अगली वार बाबा हाथ पकड़ कर फिर खीच कर बुला लेगा निश्चित है हो सकता है भीड अपा रहे आविवस्ता हो सके भोजन में थोड़ी देर हो सके पानी मिलने में थोड़ी देर हो सके कोई हमारे कश्ट होंगे जो हमको यहां पर कहीं कुछ ना कुछ थोड़ा कश्ट सहन करना पड़ रहा हो समझ लेना समझना गोली में ज्यादा दम होता है कि इंजेक्शन में ज्यादा दम होता है जम के बुलो जरा इंजेक्शन में दम होता है गोली खाने में दर्द होता है कि इंजेक्शन में दर्द होता है इंजेक्शन से दर्द होता है कश्ट होता है ना पढ़ता है बढ़ की reporting दिए न। थोड़ा कष्ट हुआ ढर्द हुआ ठीक तो हूगया। imagined शुर्माहपुरान की कता कर रही है यहां आने के बाद अगर आपको दुनिया के लोग कर रहे हैं। । चाहें दुनिया के लोग कितने भी कहे हैं। लिखने जुखने वालों ने लिखदिया। मा तो खाने को नहीं न पीने को नहीं अगर खाने और पीने को नहीं होता तो मेरी जी जी हो तुमिया ठेर पाते जिरा विचार तो करिए एक अंदाजा तो लगाए जिरा विचार करिएगा जिरा दस रुपे की बाटल को पचास-पचास रुपे में बेचा है इतना धिर्दा एको गात लगा है कि बोल नहीं सकता बस कथा बाचरा हूं इससे बड़कर कुछ नहीं हो सकता जहां का मैं गुणगान करता था कि आपको बुला कर आनन्द किया नहीं वहां विचार करिएगा यहां से सिहोर जाने के लिए लोडिंग में जिस व्यक्ती ने लोडिंग लगई एक व्यक्ती से मार्ट रेल्वे इस्टेशन ले जाने के तीन-तीन सो रुपे लिए उसका हिर्दय गात है मुझे है ले आंदर से दुख्य हुँँ इस चीश के लिए कितनी तमनहा बरहानपुर कठाकरी फूरे खोल दिया है दुनिा के लोगों ने बरभनिकरी बंदारे खोल दिया माले गाण करी फूरे बंदारे कोल दिये मालूम नहीं था कि यहां गेहूं के खेत्व में भी अगर कोई फ्रेश होने जाएगा तो उससे भी 20 रुपे लिए जाएंगे यह जिंदगी में नहीं सोचा था और कुबेर भंडारी की मिट्टी कुबरेश्वर महादेव के नाम की मिट्टी महाराज का फोटा चिक का कर 700 रुपे की बेच रहे हो गजब गजब नहीं सोचा था विचार यह विश्वास से कहता हूं जो नजार अभी देखा है इस नजारे के बल पर कहता हूं अगला रुद्राक्ष महुस्व होगा रुद्राक्ष भले वित्रण नहीं हो तुम्हारे लिए आरो के वाटर की पूरी ववस्था और लेट बात की पू और कोई होटल नहीं होटल से वड़ी होटल का निर्माण और होटल से भी सुन्दर टेंटों का निर्माण भले कुछ भी लगे पर सारे होटल जैसी सुविधा इसी प्रागंड में मेरा बाबा देवा दिदेव महादेव कर आएगा कहीं नहीं जाने दूना और साब सजर कर दिया वो भटक रहे यह कहां के री थे बाबा कहां के लिए यह मत सोचना सीवर्वाला महराज तुम तुमारे बाप के घर में पिता के घर में आये हो उस पिता के घर में पिता को भी दुख होता होगा जब उसकी बेहन बेटी या उसके बेटे को कश्ट होता होगा यह मत सोचिया धन्यता है मेरे में कहना नहीं चाओंगा पर इतना जरूर कहना चाहूंगा कि मुझे परकने में देरी हो गई मैं मेरे बाबा में लगा रहा इन जन्मानस को नहीं परक पाया बाबा बस मुझे छमा करना कि मैं इनको जान नहीं पाया नहीं जानता है देड़ सो रुपे की पानी की बाटल देड़ सो रुपे की पानी की बाटल देड़ सो रुपे की भाद कर दिया नमनता है बाबाब भोजन का पंडाल अभी इस बार पांच लाख लोगों को एक साथ भोजन कराने के लिए पंडाल लगाया है अगली बार दस लाख लोगों को केवल भोजन कराने के लिए पंडाल लगाएंगे और तैयारी करकर बेखना मेरी जीजियों ये रिकार्ड भी तोटना चाहिए अगला रिकार्ड भी बनना चाहिए वो तैयारी तुमारी होना चाहिए बिना रुद्राक्ष भटेवी बाबा शिवसंभू संकर ओ घड़ी मेरा केलाश अधिपती खाली नहीं रखेगा जोलियां भर कर इस बार तुम आए हो अगली बार तुम इतना भर कर लाओगे कि यहां लुटा कर जाओगे ये मेरा विश्वास कहता है जैसे एक महराष्ट का कोई भाई रोज आता था और रोज ना जाने कहां से पूरी सबजी बनवा कर लाता कहां से फर्याल बना कर लाता रात को ट्रक भर के लाता और बाहर लुटा कर चले जाता नमन है आपकी भाग्ती को कि नमन साधू साधू कहूंगा मैं आपको प्रणाम करता हूं बाई कोई आया पानी की बाटल भर लाया एक लाग लुटा रहा है साधू बाद है मेरा आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरा विश्वास इस कारिक्रम को करने से पहले 36 गड़ और महराष्ट ने एक एक टक भरके खाने का अनाज भेज दिया था एसे 36 गड़ और महराष्ट वालों को नमन पर धन्यता मैं साधू बाद दूंगा मन के सुकुन भुपाल वालों को यह मन के सुकुन के लड़के इनको भले धेला चलाते हैं सबजी बेशते हैं जाडू लगाते हैं अपनी ड्यूटी पूरी करकर रात को नो बज़े यहां पोशते हैं और बारा एक बज़े तक सब लोग जो चारो तरफ गंदगी कर देते हैं यहातों से भर भर कर उसको गाडी में भर कर देख कर आते हैं ऐसे मन के सुकुन के लड़के अधन्य है प्रणाम आपको आपके चरणों को भी दस बार धोकर पीऊ तो मैं छोटा रहूंगा आपकी आगया आपकी भक्ती की आगया नमनता है आपको क्या गुणगान करूं में आप पर आप लाए आपने अपनी व्यवस्ता समाली एक-एक कारेकरता बनकर आये हो तभी जाकर वो कारेकरता के रूप में भोजन चल रहा है और भंडारे चल रहा है और दुनिया के लोग लिखकर डाल रहा है, आदमी भूका मर रहा है, दुनिया के लोग लिखकर डाल रहा है, पानी नहीं मिल रहा है, दुनिया के लोग लिखकर डाल रहा है, कि ऐसा हो गया, अरे थोड़ा सा पानी मेरी सीवन महियां का लियाओ, और उसी में डूप कर मर जा केवल बदनाम करने का ठेका लिया है लोगों ने और वो सनातन धर्म को बदनाम करने वाले दूसरे तो बाद में होंगे पहले अपनों नहीं ठेका ले रखा है दूसरे तो बाद में होंगे शिवक्रपा होगा, शीखने को मिला है, बहुत सीखने को मिला है, बहुत कुछ सीखने को मिला है, और इसी सीख का नजारा बाबा दिखाएगा जरूर। सीखने को मिला है, सीखो, आनन्द लो, अपने जीवन का एक रस्तत्व ग्रहन करो, एक रस्तत्व ग्रहन करो, विश्वास रखना मेरे शंभू पर, विश्वास रखना मेरे बहुले नाथ पर, विश्वास रखना मेरे देवदिदेव महादेव पर, उसका भरोसा मत तूटने देना, तुम उसका भरोसा नहीं तूटने दोगे, वो तुम्हें नहीं तूटने देगा, इनिश्चित हैं, कहने वाला कहता रहेगा, और अपनाल मस्त होकर अपनी जिंदगी जिए, मस्ती में, मस्त होकर, कई लोग कर रहे ते गुरु जी कई लोगों ने तुम्हारे लिए गलत गलत लिख रहे हैं फेस्बूक पे चल रहा है यूटूब पे चल रहा है हमने का अर आज तो नमक चुराय पे चड़े में घूमता था साइकल से पेदल चलता था लोगों की माचिस के पुड़े साइकल पर बांध कर एजनसी पर देने जाता था पिता जी का चने का ठेला लगाता था अगर उसने यहां बिठाया है तो वो कहीं पर बिठायेगा तो वो ही उसकी इच्छा होगी जहां बिठाया दरने वाला नहीं हूँ उस समय पर भी खाने के लिए ना किसी ने दिया था ना कोई आया था आया था तो किवल मेरा महा दिवा आया था और आज भी वही दे रहा है और एक नियम इस व्यास पीट से आज निवेधन करना चाहूँगा जितने लोग कथा सुन रहे है अगर मेरे भक्त रुद्राक्ष लेने बाद में आएंगे तो यहां के जितने भी नेता अभी नेता और जो मंत्री फंत्री पत्रकार मत्रकार जो भी हो उनसे भी निवेधन पर आप भी लाइन लगा कर उनी के साथ में रुद्राक्ष लोगें यहां रुद्राक्ष लेने परसनल आना मती है और हाथ जोड़कर निवेधने यह मत कहना कि हमारे यहां हैं इनको रुद्राक्ष दे दो हाथ जोड़कर निवेधने जब यह खाली जा रहे हैं तो आप यंके साथ line लगा। मेरे लगात के दरवार में सॉभेक हैं। हमारे संबू के दरवार में साँ इक। हैं साथ हैं। इसकी द्रश्टी उसकी करुणा उसका भाव निर्मल होना चाहिंगे निर्म कि और रनिर्मल भाव हमारे जीवन की शुद्सक्थ है ! इंदोर से आदर्णिय केलाज बीजे बरगी जी ने भी हमको फोन किया महाराजी आप कारिकरम कर रहे हो इससे और दस गुना करो पुरा विश्व तुमारे साथ में हैं और भगवान शिव की कृपा आपके साथ है पुरा विश्व मैं वो आदर्णिय विश्वा सारंग जी को भी एक चीज के लिए धन्यबाद दूंगा कि गजब का व्यक्ति उसने एक बार में कर दिया था चिंता मत करना गुरुजी मैं इतनी सोचालय बनवा कर तुमारे पास में बनवा कर दूं और उसने जो कहा उसने निभा दिया मैं धन्यबाद विश्वास भी आपको जिसने क महाराज शिम महापुरान की कथा कर रहे है मंदार शमी दोनों का मंगल विवा हुआ है मंदार और शमी दोनों का मंगल विवा हुआ है दोनों का मंगल हुआ है और दोनों का मंगल विवा हुआ है और दोनों का मंगल विवा हुआ है दोनों का विवा होने के बाद में दोनो गुमते हुए ब्रह्मान करते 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 जा रहे कर दो कि मैं आप तो नहीं बन सकता और आप में नहीं बन सकते आपका जो सुरूप है यह सुरूप थोड़ा सा शीष का मुझे दे दो केवल एक भुशुंडी रिशी ऐसे थे जिनका शीष गणेची जैसा था भुशुंडी रिशी जिनका शीष गणेची जैसा था और जिनका शीष गणेची जैसा मंदार उर्शमी की शादी हो गई इन दोनों ने हसना प्रारम कर दिया जो भुशुंडी रिशी जा रहे थे इनको देखकर हस दिये बहुत थांका लगा कर हसे हसे दुख हुआ हरदय में चोट पहुची हरद हरदय में दुख हुआ है और जब हरदय में दुख हुआ हुआ है कुछ दुख हरदय में जब हुआ है तब भुसुंडी बाबा ने पुरोध में आकर कह दिया मंदार शमी में तुम्हें श्राब देता हूं मंदार शमी में तुम्हें श्राब देता हूं कि तुम दोनों ज बिंती करते रहे ये श्राप ठीक नहीं कृपा करिए कृपा करिए धया करिए करूना करिए तब देव Have the देव कहीं नहीं है अब सब्सक्रान करो सिस्मर्ण करो किरतन करो मंतराव करो मंतर्र न्री करो खिलाया करा सेज्वा करी धरम शालेंको से खोली उसका एक जो समर्पनध कर तुमने करा है उसका फल जिसने निश्कडभाव से करा उसका फल मेरा महद्यों देता जरूर है ये निश्चिता करा इस जैसा पिछले वर्ष समाला था इस वर्ष भी समाला को cu या उनकी हिर्दाय का सुक है समरपन हो और तॉसमरपन का सुक वे परमार्यवद्र हो समरपन का सुकुंध। शमी मंदार जड़ हो और शमी मंदार ढोनों जब जड़ हो जाते हैं गोन हो जाएउन कि आएक приготов कि कि से कहें जब एक्सिडेंट होता है jonain bada रोग होता है बड़ी विमारी होती है बड़ा तश्ताता है कोई इदो ँमसे नहीं कहेगा जब करो कि कि श्री सुक्त का पाट करो कि श्रौ कि पढत करो जब कश्ट बढ़ेगा जब कश्ट होगा कोई एक्सिडेंट हो गया कोई रोग बढ़ गया कोई समस्य आगया तब अब लोग एक ही बात कहेंगे किसी भी ptवान से पुछोगे तो वो कर देगा महमरतियन्य कार निश्ठान करो महामरतुन्जे का जाग कर देगा करो महामरतुन्जे का पर अब ये दोनों मंदार और शमी वरक्ष के रूप में हो गए इनकी आँखों से आँसु बह रहा है शिव अराधना में लगे हैं शक्कर की अराधना मंदार और शमी ने दोनों मिलकर भगवन शिव की अराधना करी और देवदी महादेव ने बर दे दिया सुनों शमी और सुनों मंदार यदि कोई भूल से भी आपकी पत्ती आपका पुष्प मुझे समर्पित कर देगा सुनों मंदार सुनों शमी अगर कोई भूल से भी आपकी पत्ति आपका पुष्प मुझे समर्पित कर देगा उसे हजारो अश्मे ग्यग्य के इस नान का जो पुन होता है वो एक छण में प्राप्त होता है हजारो अश्मे ग्यग्य का पुन है हजारो अश्मे ग्यग्य का पुन एक छण में प्राप्त होता है कि ये शमी कि हजारोष में ग्यक्य कपकुंड एक सांथ शमी की बत्ति देखिया आप लोग है जम के बोले जरहा है देखिये मंदार पुष्प भी देखा हुआ है अब शमी की जो पत्ति होती है उस शमी की पत्ति को भगवान देवादी दे महादे उपर चड़ाने का शमी की पत्ति जो होती है उस शमी की पत्ति को चड़ाने का एक नियम भी होता है तोड़ा साउधानी से सुनना इस नियम को जो आपके जीवन को सार्थत बना सकता है शमी की पत्ति को चड़ाने का एक नियम है बड़ा सुन्दर नियम आपके जीवन मोतारने लाएं महारण जब सारा शंगार मेरे देवादी देव महादेव का हो जाए बहुत ध्यान से सुनना ये प्रसंग आया नहीं पहले आज अगर कुबरिश्वर भाबा की पावन धरा पर ये प्रसंग निकला है तो उसको ध्यान से सुनना बाउस को सुनना पत्ति शमी की जो पत्ति होती है उस शमी की पत्ति को कब कैसे और कहां चड़ाना चाहिए और शमी की पत्ती का फल क्या होता है वो भी अपीपन समझने उसको शमी की पत्ती है संपूर ने स्नान भगवान का हो जाए संपूर ने स्नान आप समझें उसको जैसे शिवलिंग है जलाधारी जल निकल कर जाने का स्थान गणेश कार्थी के असुक सुंदरी जलाधारी मतलब माता पार्वती जी का हस्त कमल शिवलिंग शिव का सुरू उपर जो जलाधारी लगी है उसमें से एक एक बून जो पानी नीचे गिर रहा है जो पानी नीचे गिर रहा है शिव जी की बेटिय जया, विशहरा, शामली बारी, दवतली, देव, शिव जी के पुतर, बेटिया, अब जब देवदीद्य महादेव को समी का पत्ता चड़ाया जाता है, कब चड़ाते हैं, जब आपने संपूर्ण जलाधारी को हात से साफ कर दिया हो, शिवलिंग पर जल चड़ा दिया हो, श संपूर्ण संगार मेरे देवदीद्य महादेव का हो गया, संपूर्ण शữa बाबा कोचंदन का लेपन, अभीर, गुलाल, अक्षध, बेल पत्र, धतुरा, जो भी तुमें चड़ानाहे, सब कुछ तुमने चड़ा दिया सारा शंगार मेरे देवदी दे महादेव का हो गया तब शमी की पत्ती को मा जगजन्नी की जो जलाधारी है उस पर मात्र इस पर्श करा कर शिव के शिवलिंग पर आखरी में समर्पित कर देना चाहिए जिससे हमारी मन की जो कामना है है वह माजगजन्नी देवाधी तेव उसे महादेव ससे कानों दोर करता है. जलादारी और स्थान जब बहुत जादा मत्रा में बहुत कश्टम है जीवन जासे दन भी नहीं है पैसा भी नहीं है, बहुत दरिद्रता का जीवान है, बहुत दुखी जीवान है, तब बेल पत्र और शमी पत्र का प्रियोग जरूर करकर, करके देखना, प्रेक्टिकल करने में कुछ नहीं जाता, प्रेक्टिकल करने में क्या जाता, करके देखना, उस समय पर, इसे वो कहते कि कोई कहने वाला कह दे कि महाराज जी एक महाराज प्रवचन दे रहे थे और प्रवचन में देते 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 किसी ने महाराज जी प्रवचन दे रहे थे कि मदिरा का पान नहीं करना चाहिए नहीं पीना चाहिए गलते नाली में पड़ा होता है वैसन में पड़ा होता है ऐ मेरा भाई भी प्रवचन दे रहा हूं मेरा भाई भी प्रवचन दे रहा है में मुझ से समझा रहा हूं कि पीकर लोग नाली में गिरते हैं गटर में पी गिरते हैं मेरा भाई प्रेक्टिकल करके दिखा रहा है कि मत प्या कि प्रेक्टिकल वाली बात है शमी पत्र बेल पत्र एक बार जीवन में प्रेक्टिकल करकर देख रहे हैं। जैसे आपको कहा कि आपका विश्वास अगर पका है, बरोसा अगर धड़ी है, और शंकर के परति अगर आपका विश्वास पका है, आप साथ दिन या रुके हुए हो, पांस दिन दुके हुए हो, यहां से अपने घर जाओगे निश्शित है अरुद्राक्ष को हुए काई से भी आए कई से भी आहे तुमारे प पहुंचे रूटत है और यह कुंब काई से कई से विक्स अकुषास्वास लेकर आयो भरोसाइक तरहता अप